जय हो करौली शंकर महादेव की, जय हो कामाख्या माता की, जय हो शिव शक्ति दरबार की। बोलो राधा रमन हरि बोल। मेरा नाम harshitagola है और आज जो हम इस वीडियो में जानेंगे कि जो आठवां हवन और नवा हवन करते हैं उसमें यंत्र हमें कैसे क्या करना है, यंत्र की कैसे पूजा करनी है, ठीक है, वो हवन कैसे करने हैं। लेकिन इससे पहले ना मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, इस पर मैंने पूरी वीडियो भी अच्छे से बना रखी है, तीन चार दिन पहले की वीडियो है कि क्या थी कि ईंट दरबार में जमा करानी है यंत्र के बदले, ठीक है। तो आपको दो यंत्र मिलते हैं रेड कपड़े में लिपटे हुए, ठीक है। उसके बदले में आपको दो ईंट दरबार में जमा करानी होती है, बाबा के दरबार में जो पंडित जी बैठे रहते हैं उनको आपको देनी होती है। और वो ईंट आपको कहाँ से मिलेंगी, जहाँ से आपको अर्जी बंधन मिलती है वहीं से आपको वो ईंट मिलेंगी। तीस रुपये समथिंग की कुछ ईंट रहती है, ठीक है। ये आपको करवा देना है। अब आपने क्या करना है, आ, क्या था एक्चुअली, क्या है, मैं कमरे में हूँ ना तो इधर ना छिपकली और मेरा ध्यान बार बार उस पर जा रहा है। खैर मुझे थोड़ा सा डर लगता है, बट मैं इसका संकल्प कर लूँगी, मैंने आज तक इसका संकल्प ही नहीं किया है, कर लूँगी। खैर हाँ, तो क्या था, आठवां और नवा हवन। तो आठवां हवन जब आप करेंगे तो ना रेड कपड़े में जो लिपटा हुआ यंत्र है, एक आपको आठवें हवन में रखना है और एक आपको नवें हवन में रखना है, ठीक है। तो अब जब आप आठवें हवन में रखेंगे और नवें हवन में रखेंगे तो नॉर्मली आपको क्या करना है, आप ना उसको नीचे ज़मीन पे मत रखना, आप ना उसको किसी लकड़ी के पट्टे पर रखना है। लकड़ी के पट्टे पर रखने के लिए क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि नीचे ज़मीन पर रखेंगे ना तो जो आप हवन कुंड जला रहे होंगे उसकी क्या है आँच ज़मीन पर जाएगी, है ना, और ज़मीन पर आप वो यंत्र रखेंगे तो वो क्या है आँच से चटक भी आ सकती है उसमें, तो आपको चटक ना आए इसलिए उसको लकड़ी के पट्टे पर रखना, ताकि मतलब यंत्र को कुछ भी ना होने पाए, ठीक है, ये वाली चीज़। अभी दूसरी चीज़ आपने क्या करनी है, सॉरी मेरा ध्यान बार बार उस पर जा रहा है, हाँ ठीक है, अ, बस ऐसे ही करना है। और आपको कुछ नहीं, आपको कि बाबा आप हमारे अच्छे से ये हवन करवा दें और हमारे यंत्र को रिचार्ज कर दें अच्छे से, बस नॉर्मली इतनी प्रार्थना करनी है, कुछ नहीं कि चल अचल संपत्ति वो बाबा खुद देख लेते हैं, ठीक है, वो सारा सब कुछ रहता है, आपको उसके लिए कुछ नहीं करना होता अलग से कोई संकल्प। बहुत सारे लोगों के संग कमेंट्स आए थे कि चल अचल संपत्ति के लिए तो क्या हमें कुछ बोलना नहीं है, आपको कुछ नहीं बोलना, वो बाबा खुद देख लेते हैं कि किसकी क्या क्या चल अचल संपत्ति, किसको कहाँ कहाँ रक्षा देनी है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो बस यही था, एक आपको आठवें हवन में रखना है और जो दूसरा यंत्र है वो आपको नवें हवन में रखना है, ठीक है। जब आठवें और नवें हवन के दोनों यंत्र आपके हो जाएं रिचार्ज, हवन से तो आपको उन दोनों यंत्र को एक बहुत ही सेफ़ जगह पर रख देना है, जहाँ पर कि वहाँ पर कोई चूहे, कोई कीड़े मकोड़े, कोई जंग ये सब ना लग पाए, ठीक है? और वहाँ पर आपको रोज़ रोज़ अगरबत्ती, धूप ये नहीं करनी है, रोज़ आपकी नज़र उस पर ना जाए, ऐसे दुबका करके रख देना उसको, ठीक है? और उस पर इतने से इतनी कोई खरोंच नहीं आनी चाहिए मतलब कोई परेश मतलब उसको कुछ नहीं होना चाहिए, है ना, यंत्र को, कि जंग या कीड़े मकोड़े ऐसे वैसे कुछ नहीं चीज़ होनी चाहिए, ठीक है? और एक और चीज़ क्या? हाँ ठीक है, और उन दोनों यंत्र के बीच में ना थोड़ा सा गैप बना करके रख देना कि एक के ऊपर एक नहीं रखना है और सटा करके नहीं रखना है, थोड़ा सा गैप उनके बीच में आपको मेंटेन रखना है, ठीक है? और हाँ बस इतना ही आपने करना है। और यदि फिर भी कोई डाउट बचता है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट कर दें, मैं पूरी कोशिश करूँगी आपके डाउट्स क्लियर करने की। हाँ ठीक है, दो चीज़ें बता देती हूँ। डिस्क्रिप्शन में आप जाएँगे तो डिस्क्रिप्शन में आपको दो चीज़ें मिलेंगी। पहली टेलीग्राम ग्रुप की लिंक मिलेगी जहाँ पर कि आप ज्वाइन हो सकते हैं। उसको ज्वाइन करने का फ़ायदा ये होगा कि जो मंगलवार का और शनिवार का संकल्प आता है, मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं वो आपको संकल्प की लिंक प्रोवाइड करवा पाऊँ, ठीक है। दूसरी चीज़ कि एक मैं अपनी ईमेल आईडी शेयर करूँगी, ठीक है, वहाँ पर, तो आपको उस ईमेल आईडी पर आपके जो भी अनुभव रहे हों दरबार से लेकर के, ठीक है, कोई इंसिडेंट रहा हो दरबार से रह कर के, ठीक है, जो जिससे कि आपका आस्था और विश्वास दरबार के प्रति और बड़ा हो, तो आप ऐसे कोई अनुभव शेयर कर सकते हैं, जिससे कि क्या है, आपके अनुभव मैं लोगों तक पहुंचाऊंगी तो लोगों को भी ना दरबार के प्रति आस्था विश्वास और बढ़ेगा। हम भी दरबार से जुड़े हैं तो कहीं ना कहीं जो और लोगों के अनुभव थे उनको सुन कर के ही हम दरबार के प्रति आस्था और विश्वास ला पाए थे, ठीक है। हमें भी एक आया था कि हाँ यार इनका काम बना है तो हमारा भी बन सकता है, ऐसे वाली चीज़, ये ठीक हुए तो हम भी ठीक हो सकते हैं, तो ऐसे वाला आस्था विश्वास हम में आया था दूसरों के अनुभव सुन कर के। तो आज आप इस लायक बने कि आप अपने अनुभवों से दूसरों को इंस्पायर कर सक कर सकते हैं दरबार के प्रति, ठीक है। तो आप ज़रूर से उसमें अपनी पार्टिसिपेंट पार्टिसिपेंट बने, उसमें भागीदार बने और अपने अनुभव मुझे उस ईमेल आईडी पर लिख करके भेजें या रिकॉर्डिंग करके वॉइस मतलब भेज दें, ठीक है, ऑडियो फाइल भेज दें, जैसे भी आपको कंफर्ट लगे, ठीक है। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि अपने शब्दों में लोगों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊँ। बाकी कोई कमेंट, कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर दें, मैं पूरी कोशिश करूँगी उसको सॉल्व करने की। जय बाबा की।